Welcome to daily fact और आज हम डिस्कस करेंगे अबाउट South America. यहाँ पर हमारा जो टारगेट रहेगा वो पूरा मैप बेस्ड जो वो हम कंप्लीट रिवीजन करेंगे रिगार्डिंग South America. तो अगर आप हमारे साथ नए जुड़े हो तो आप हमारे इनिशिएटिव को सब्सक्राइब कर सकते हैं, प्लस साथ में शेयर भी कर सकते हैं। हमने जो है वो ट्रिक बेस्ड लर्निंग का इनिशिएटिव जो है वो शुरू किया है, जिसमें हम जो है वो सारे ओशियन, सारे सीज या फिर कंट्रीज की अगर हम बात करें कि कौन सी कंट्री किसके साथ बॉर्डर शेयर कर रही है उसको हम कवर कर रहे हैं। तो आप हमारे इनिशिएटिव को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं South America के बारे में। तो सबसे पहले अगर हम east west north to south अगर हम डिवाइड करें यहाँ पे, तो साउथ में यहाँ पर आप जो है वो आपको साउदर्न ओशियन देखने को मिलेगा। और अगर हम बात करें नॉर्थ में तो यहाँ पर आपको कैरेबियन सी, प्लस अगर हम ईस्ट में अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको साउथ अटलांटिक ओशियन, और देन उसके बाद साउथ में अगर, अगर वेस्ट में अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपका जो है वो साउथ Pacific Ocean. तो ये important east west north south direction जिसके अराउंड में जो है वो आपका जो अंदर जो है वो आपका पूरा का पूरा South America है। दो इंपॉर्टेंट, एक इक्वेटर और दूसरा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, यहां से जो है वो क्रॉस कर रहे हैं। इक्वेटर की अगर हम बात करें ब्राजील, देन उसके बाद यहां पर कोलंबिया और उसके बाद इक्वेटर, यहां से जो है वो आपका क्रॉस करता है। देन उसके बाद यहां पर अगर हम बात करें ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन की तो ब्राजील से क्रॉस होती है पैराग्वे, देन उसके बाद Argentina का कुछ पोर्शन यहां पर इंक्लूड होता है और देन उसके बाद चिले। कंट्रीज की अगर हम बात करें यहां पर कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट कंट्रीज है, तो उनको याद करने के लिए हमने एक ट्रिक बनाई है। और ट्रिक भी कुछ इस तरह से है कि पहले हम लैंडलॉक्ड कंट्रीज की बात करेंगे। तो बीपी से याद रखना, बीपी बोलीविया और पैराग्वे, ये दोनों कंट्रीज जो है वो लैंडलॉक्ड है। बाकी जितनी भी है वो सबके पास अपने अपने कोस्ट है, जैसे ब्राजील हो गया या फिर उरुग्वे हो गया, Argentina हो गया, चिले हो गया, पेरू हो गया, इक्वेटर हो गया, कोलंबिया हो गया, वेनेजुएला हो गया, या फिर गोयना, सुरिनेम और फ्रेंच गोयना, ये सभी जो कंट्रीज है इनके पास जो है वो अपनी अपनी जो है वो कोस्ट है। लेकिन दो कंट्रीज है, बीपी से हम इसको याद रख सकते हैं, बीपी जिसमें क्या आता है बोलीविया और पैराग्वे, इनके पास जो है वो अपना कोस्ट नहीं है, ये पूरी की पूरी लैंडलॉक्ड है। अब उसके बाद हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट लैंडमार्क्स के। तो इधर वेस्ट वाली साइड पे यहां पर आपको मिलेंगी देखने को Andes, और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि Andes में जो हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है। देन उसके बाद अगर हम ईस्ट में बात करें यहाँ पर ईस्ट और नॉर्थ, तो यहाँ पर आपको ब्राजीलियन जो है वो हाईलैंड्स देखने को मिलेंगे, और नॉर्थ में अगर हम बात करें यहाँ पर तो गोयनिया के जो है वो गोयनिया के हाईलैंड्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। देन उसके बाद Argentina फेमस है Pampas ग्रासलैंड के लिए, यहां पर जो है वो Pampas grasslands है। और Patagonian डेजर्ट, ये temperate desert है, it is in Argentina. Then उसके बाद एक छोटा सा आइलैंड भी है यहाँ पे जिसका नाम है फाकलैंड आइलैंड। ये आइलैंड जो है वो यूके का पार्ट है, यूके की टेरिटरी है। इसके बाद जो आती है वो आती है amazonriver। Amazonriver बहुत इंपॉर्टेंट है और amazonriver का जो बेसिन है वो ऑलमोस्ट मैक्सिमम कंट्रीज में स्प्रेड है, लेकिन यहां पर Argentina नहीं इंक्लूड होती, चिले नहीं इंक्लूड होती, पैराग्वे नहीं इंक्लूड होती, ये कंट्रीज जो है वो यहां पर नहीं इंक्लूड होती है अमेज़न बेसिन में। अमेज़न जो है वो वर्ल्ड की one of the longest river है अगर हम बात करें, और volume wise largest river. Amazon में जो है वो अगर हम बात करें Angel Fall, वर्ल्ड का हाईएस्ट वाटरफॉल है वो amazonriver के ऊपर लोकेटेड है। और amazonriver जो है वो फेमस है amazonforest के लिए, जो कि रेन फॉरेस्ट है, इनको Selvas कहते हैं, S C E L V E S, Selvas कहते हैं। और ये जो है वो एवरग्रीन Dense फॉरेस्ट है, फेमस है।
और इसके बाद यहाँ पर Savanaa grasslands भी आपको देखने को मिलेंगे, then Pampas भी ग्रासलैंड है और पेटागोनियन जो है वो temperate desert, जो याद रखना है हमें एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो लेक है, यहाँ पर जो फेमस लेक जो मिलती है वो मिलती है Lakes Titicaca. Lake Titicaca जो है वो आपके South America में है और आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि लेक Titicaca जो है वो कौन सी कंट्री में जो है वो लोकेटेड है। ये लेक जो है वो लेक Titicaca, ये हाईएस्ट नेविगेशन नेविगेबल जो है वो लेक है। इसके बाद इंपॉर्टेंट क्रॉप्स की अगर हम बात करें यहाँ पे कि कौन-कौन सी क्रॉप्स जो है वो South America की कंट्रीज में जो है वो ग्रो की जाती है, तो उसमें कॉफी, कॉटन और sugar cane, coffee, cotton, sugar cane इनके लिए फेमस है ब्राजील। कॉफी, कॉटन और शुगर केन इनके लिए फेमस है ब्राजील। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे कि जो आपका पेरू है, पेरू की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको कॉपर, लेड और गोल्ड, यहाँ पर आपको कॉपर मिलेगा, लेड मिलेगा और गोल्ड मिलेगा। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट है Argentina, Argentina में जो आपको मिलेगा शुगर केन और वीट, ये दोनों जो है वो Argentina इसके लिए फेमस है। और अगर हम बात करें कोलंबिया की, तो वहां पर आपको कोल रिजर्व जो है वो मिलेंगे। Then उसके बाद जो यहाँ पर रहता है वो रहता है इंपॉर्टेंट है कि जो आपका, अ, South America है वो कनेक्टेड है नॉर्थ अमेरिका के साथ थ्रू अ इस्थोमस, जिसको कहते हैं इस्थोमस ऑफ पनामा। और इस्थोमस का मतलब होगा कि जो दो लैंड मासेस को कनेक्ट करती है और दो सीज को सेपरेट करती है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि जो दो सीज को कनेक्ट करती है उसको हम क्या कहते हैं। I hope ये इनिशिएटिव आपको अच्छा लगा हो। Please support, share and subscribe Daily Fact. Thank you for today.